तो दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं सुनील कुमार एक बार फिर स्वागत करूंगा अपने चैनल गार्डन मेरे घर का ब्लॉग विद सुनील में। तो आज का जो टॉपिक है वो है हमारा dianthus plant की केयर के ऊपर। और हम सभी जानते हैं कि dianthus का जो प्लांट होता है उसे आप सीड से ग्रो करते हैं और कटिंग से भी। शायद काफ़ी लोगों को पता नहीं होगा कि dianthus कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, मगर इसकी कटिंग अगर आप सही समय पर लगाएंगे, अगर इसकी आप कटिंग करना चाह कटिंग लगाना चाहते हैं तो ये बेस्ट सीज़न है। इस टाइम आप कटिंग करके इसकी कटिंग को रखना चाहते हैं, अगर आपके फ्लावर अच्छे हैं और आप उसको लंबे समय तक अपने पास रखना चाहते हैं तो आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि dianthus काफ़ी कलर में अवेलेबल है और वो कलर आपको मिलते हैं। जैसे ये सिंगल पेटल में है, कलर आप देख लीजिए, रेड है, ये पिंक है और इसको क्या बोलते हैं, बैंगनी बैंगनी कलर है और ये भी लाइट पिंक है। तो इस तरीके से dianthus की काफ़ी वैरायटी अवेलेबल है, काफ़ी कलर अवेलेबल है। और बात करेंगे तो ये प्लांट आप ज़्यादा केयर नहीं मांगता है। जो प्रैक्टिकली जो है उसमें जो आप देखेंगे एक ही एक एक साथ ही सीडलिंग करके मैंने इन प्लांटों को लगाया था, मगर जो गमले में जो मेरे प्लांट है उनमें आप देखेंगे उनकी ग्रोथ किस टाइप की है। फ्लावर जो नीचे से प्लांट के जो न्यू सूट्स निकल रहे हैं वो थोड़े कम निकल रहे हैं, मगर इसी की जगह आप देखेंगे जो मैंने पॉली बैग में लगाया है और खाद दोनों को सेम दिया है, मगर जो जिसका पॉली बैग में लगाया है उसको आप देखेंगे तो मेरे ख्याल में इसमें कहीं से अभी जगह ही नहीं बची है कि ये इतना ज़्यादा फैल चुका है। जितना ज़्यादा प्लांट अपना न्यू ब्रांचेस निकालेगा उतने ज़्यादा फ्लावर हमको मिलेंगे। तो खाद की अगर बात करें और मिट्टी की बात करें तो डेन dianthus के प्लांट को अगर आप मिट्टी देते हैं तो सैंडी सॉइल रखिए। तकरीबन जो आपकी सॉइल मिक्स मिक्सर रहेगी, पॉटिंग सॉइल हो चाहे पॉली बैग का सॉइल हो, वो आपका 40 परसेंट रखिए उसमें आप गार्डन सॉइल, और 30 परसेंट आप रखिए गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, और 30 परसेंट जो रहेगा वो रहेगा आपका तीस परसेंट खाद, तीस परसेंट साठ परसेंट आपका, चालीस परसेंट आपके गार्डन सॉइल और तीस परसेंट रखिए आप रेत। तो इस तरीके से एक रेसो बना लीजिए और उसे आप लगा लीजिए, तो आपको जो है ये एक बेहतरीन रिजल्ट देगा और साथ में जो फ्लावर रहेंगे वो आपका दिल खुश करेगा। और ऐसा बात नहीं है कि डे, dianthus एक टाइम पीरियड है या सीजनल प्लांट है, सर्दी में थोड़ा ज़्यादा खिलता है, इस वजह से आप हम इसे सर्दी का प्लांट कह सकते हैं। मगर इसके लिए सर्दी, क्योंकि हम लोग ने, मैंने इसकी कटिंग को ग्रो किया है क्योंकि एक डबल पेटल का dianthus था मेरे पास और उसे मैंने ग्रो किया है छोटे से गमले में, और वो पिछले मेरे ख्याल में 5 साल से वो प्लांट हमारे पास चल रहा है। और मैं दिखाता हूँ अभी उस प्लांट को भी। और उस हिसाब से जो प्रैक्टिकल का ज्ञान है कि हम dianthus को सर्दी का प्लांट नहीं बोल सकते, और ये आपको अगर आपके पास रहता है और आप इसकी केयर अच्छे तरीके से कर पाते हैं तो ये सालों साल चलता है आपका। और फ्लावर की बात करें तो ये लगातार ही फ्लावर में रहता है। मैंने गर्मी में भी इसको फ्लावरिंग करते हुए देखा है अपने घर पे। तो मगर ये है कि हाँ, जो इसकी सीडलिंग वगैरह है वो हमें सर्दियों में मिल पाती है, इस वजह से हम इसे सर्दी का प्लांट कहते हैं। मगर अगर खाद की बात करेंगे, जो आप पोटिंग मिक्स में जो खाद देंगे वो तो देंगे, उसके बाद अगर आप इसे देना चाहते हैं और ऑर्गेनिक खाद देना चाहे दीजिए मेरे हिसाब में, क्योंकि मैं इनको जो देता हूँ वो रहता है महीने में एक बार में एक गिलास जो रहता है वो हमारा सरसों की खल्ली का पानी को 2 दिन भिगाने के बाद जो उसका लिक्विड बनता है उसे हम एक गिलास महीने में एक बार देते हैं और प्लांट कोई प्रॉब्लम नहीं करता। हाँ, थोड़ा ये सुंडी वगैरह की प्रॉब्लम रहती है तो उसके लिए मैं दवाई वगैरह यूज़ नहीं करता सुंडी वगैरह कीड़ों के लिए, क्योंकि कीड़ों को भी खाना चाहिए <laughs> और वो खाना बेचारा उनका खाना ही यही है। पेड़ पौधे हम दवाई डाल देंगे तो वो मारे जाएंगे, इस वजह से मैं कीड़ों को मारने के लिए कोई दवाई वगैरह यूज़ नहीं करता। तो जो दिखते हैं उनको पत्ते तोड़ के उठा के फेंक देता हूँ और वैसी जगह पे डाल देता हूँ जिस जगह पे उनको और खाना मिल जाए। मगर पेड़ों पे रहता है सुंडी वगैरह की प्रॉब्लम। बाकी तो मैंने अभी तक जो इस टाइप के पॉटिंग सॉइल और इस टाइप के खाद यूज़ करके मैंने अभी तक इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं देखी है। और फ्लावरिंग जैसे जैसे सर्दी बढ़ती रहेगी और साथ में इनको धूप मिलेगा। हाँ, बस ये है कि इसे आप ज़रा फुल सनलाइट में रखिए, पानी लिमिटेड दीजिए, ज़्यादा पानी भी प्रॉब्लम नहीं करता। मगर ये रहता है कि ज़्यादा पानी से प्लांट जो है सर्दी में ज़्यादा पानी होने से प्लांट का क्या रहता है कि मट्टी जो होती है वो टाइट हो जाती है। और जब अगर मट्टी आपको लगता है कि टाइट हो गई है तो अपने प्लांट की गुड़ाई ज़रूर करें एक बार, और इस तरीके का फ्लावर आपको मिलेगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने आपको, जो मैंने अपने डबल पेटल वाले जो कटिंग से लगाए हैं। और ये देखेंगे आप तो ये भी हमारा कटिंग से ही ग्रो किया हुआ है। ये एक पेड़ के हमने 4-5 टहने कटिंग करके इस गमले में लगा दिया था और अभी आप देखेंगे ये कटिंग भी हमारी फैल गई है और अब इसमें फ्लावरिंग शुरू हो चुकी है। साथ में इधर देखेंगे आप हमारे कुछ फ्लावर देखेंगे, ये देखिए आप, और इस तरीके से यहाँ पे हमारे फ्लावर रखे हुए हैं। और ये है जो कटिंग जिसे हमने कटिंग से ग्रो किया हुआ है और डबल पेटल में है ये। और आप देखिए छोटे गमले में है और अभी इसी साल का प्लांट आप देख सकते हैं कि ये प्लांट की मैच्योरिटी कितना पुराना प्लांट हो गया है ये। और कटिंग से ही ग्रो करते हैं हर, हर साल इसको। और अगर इसकी अभी भी देखिए इसमें फूल अभी मतलब इसमें बीज है तो मैं आपको इसके सीड भी दिखा देता हूँ। अगर आप सीड से ग्रो करना चाहते हैं तो अगर सीड होगा, इसमें सीड है तो अभी ये मैच्योर नहीं हुआ है तो अभी रहने दीजिए इसको। तो ये कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है और ये भी कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है। तो शौक बड़ी चीज़ है और मेहनत मांगता है। आप मेहनत करेंगे तो आपको रिजल्ट इस टाइप से मिलेगा। और आ, अगर आप और प्लांट भी देखना चाहें तो मेरे और प्लांट भी यहाँ पे रखे हुए हैं और अपनी फ्लावरिंग में आ गए हैं। और शायद हमारा यहाँ आप देखेंगे तो अडेनियम में भी अभी कलियाँ आने लग रही है। और शायद जो सीज़न है अभी वो पूरा फ्लावरिंग का है। तो आप देखेंगे यहाँ पे कुछ एक प्लांट है जिनकी अभी मैं इनको डेकोरेश डेकोरेशन डेकोरेट नहीं किया है मैंने। अब डेकोरेट कर, करने का टाइम आ रहा है इनका। और आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारे जो ये dahlia dahlia का प्लांट है जिसमें ये घर में ही ग्रो किए हुए dahlia है, कोई ख़रीदे हुए dahlia नहीं है। और इन dahlia के जो मदर प्लांट है वो ये है, इनमें भी अब कली आने लग रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो ये हमारे guldaudi अभी दो से तीन दिन के अंदर आपको एक guldaudi के जितने कलर मेरे पास खिल चुके हैं उन कलर की मैं एक वीडियो आप लोगों को ज़रूर दूंगा। तो आशा है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप गुलाब देखेंगे तो आप गुलाब देख सकते हैं। केवल बिना गुड़ाई करे भी अगर आप गुलाब को अगर केयर अच्छी तरीके से उसको अच्छे टाइप का खाद दे पाते हैं तो आपका गुलाब का रिजल्ट इस टाइप से आएगा। तो ये देखेंगे आप यहाँ पर हमारे फ्लावर खिल रहे हैं। अगर आप ये अब टाइम आ गया है स्ट्रॉबेरी का, तो स्ट्रॉबेरी की भी ये पिछले साल का प्लांट है और ये भी मैंने खुद बीज से ग्रो किया है। मेरे को लगता था कि स्ट्रॉबेरी का प्लांट उगाना बहुत मुश्किल का काम है, मगर जब मैंने इसकी सीडलिंग की तो मुझे पता लगा कि ये जैसे हम टमाटर उगाते हैं उससे भी आसान है स्ट्रॉबेरी के प्लांट को ग्रो करना। तो आगे वीडियो मिलती रहेंगी आपको इन लोगों की, इन वीडियो, इन लोगों की, इन प्लांटों के ऊपर। और ये आप देखेंगे जिसे मैं रिकमेंड करता हूँ प्लांट को कि अगर आपको पूरे साल अपने गार्डन में फ्लावर चाहिए तो ये प्लांट आप ज़रूर लगाइए, क्योंकि ये आप प्लांट लगाएंगे तो ये प्लांट आपको पूरा साल फूल देता है। और आप देखेंगे एक, दो, तीन, ये चौथा कलर इधर है, ये चार और ये पाँच, पाँच कलर यहाँ पर है। और अभी जो हाल फिलहाल में मेरी जो ये प्लांट का जो हमने छठा छठा वैरायटी ढूंढा है, ये है गुलाबी कलर में है ये, और एक ही कटिंग मिल पाई थी, उसी एक कटिंग को मैं ग्रो करके बचा लिया है मैंने। तो इसके ऊपर अगली वीडियो जो आएंगी मेरी वो रहेगा गुल मेहंदी का, सदाबहार प्लांट कह सकते हैं आप इसको। तो वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना ढेर सारा प्यार दीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में ऐसे ही कंटेंट, ऐसे ही टॉपिक के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, Vande Mataram, bye bye, take care.